नॉर्मल एंगल में यार इतने हैकर आ रहे हैं यार।
हाँ उसमें बहुत आ रहे हैं। मैं खेल रहा था भाई, मेरा डेढ़ सौ सुपर आज माइनस लगा उसमें, आज डायमंड तो बहुत जाता।
मैं तो अभी भाई पहले दिन से यही खेल रहा भाई।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
देखो यार मुझे भी पता है अभी बहुत सारे लोग जो हैं हैकर से परेशान हैं, खासकर जो लोग रैंक पुश कर रहे हैं, ठीक है। सोलो में जो नॉर्मल वाला हमारा एंगल होता है उसमें तो भाई बहुत ज़्यादा हैकर्स आ रहे हैं। मैंने उसमें भाई एक ही मैच खेला था, ठीक है। मैंने अभी सोलो में ज़्यादा मैच तो नहीं खेले, पंद्रह बीस मैच खेले होंगे। मैंने उसमें से एक ही मैच नॉर्मल वाला खेला, नॉर्मल एंगल जो होता है, ठीक है। एंड भाई उस मैच में तीन से चार हैकर थे जो कि भाई उड़ उड़ के मार रहे थे, भाई दो सौ किलोमीटर की स्पीड पर भाग रहे थे, ठीक है। तो उसके बाद तो मैंने सोच लिया कि भाई ये वाला मोड अगर मैं खेलूँगा तो Conqueror तो होने से रहा, ठीक है। मैं स्कूल उतरा था एंड अपार्टमेंट से एक बंदे ने मेरे को इतना खतरनाक तरीके से मारा भाई मैं क्या ही बताऊँ। तो उसके बाद मैंने सोच दिया कि भाई नहीं यार ये नहीं खेलना। एंड जैसे कि मैंने पिछली वाली वीडियो में बोला था, अगर तुम ये फ्लोरा वाला मोड खेलते हो जो नया मोड आया, ठीक है, तो इसमें तुम्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। एंड कुछ फ़ायदे मैं गेम अभी गेम प्ले के अंदर बताऊँगा। एंड भाई उसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये था कि भाई तुम्हें हैकर बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं मिलेंगे, ठीक है, हैकर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन अभी तक मैंने जितने मैच खेले, मैं अभी लो टियर पे हूँ, उतना हाई टियर पे नहीं हूँ, ठीक है। तो अभी तक मैंने जितने मैच खेले मुझे इसमें एक भी हैकर देखने को नहीं मिला। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हैकर देखने को नहीं मिलेंगे, हैकर मिलेंगे लेकिन बहुत ही ज़्यादा कम एज़ कंपेयर टू नॉर्मल वाला एंगल, ठीक है। तो अगर तुम लोग चाहो तो भाई ये वाला मैप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि इसमें मैं क्यों खेलने को बोल रहा हूँ ना, क्योंकि अगर रैंक पुशर जो जितने भी बंदे हैं जो अगर रैंक पुश करना चाहते हैं और अगर वो इस मैप में खेलेंगे तो भाई इस मैप में भी रैंक पुश वाली लॉबी आएगी एंड इस मैप में ज़्यादा प्लस होगा, ठीक है। हालांकि प्लस तो अभी भी नॉर्मली हो रहा है, लेकिन अभी मैं कुछ अंदाज़ा लगा नहीं सकता क्योंकि मैं अभी लो टेयर्स पे हूँ। क्राउन पे एस पे पता नहीं कैसा प्लस होने वाला है इस मैप में, वो तो आगे चल के पता लगेगा। लेकिन अगर इस मैप में रैंक पुश वाली लॉबी आएगी तो भाई इस मैच में भी, इस मैप में भी अपना बहुत ज़्यादा प्लस होने वाला है। तो भाई कोशिश करना अगर तुम लोग इस मैप में खेल सकते हो तो इस मैप में खेलना, ठीक है, ताकि इस मैप में भी अच्छी लॉबी आए एंड भाई हैकर्स वगैरह अपने दूसरे ही एंगल में ही रहें। एंड भाई इतना ही नहीं, इस मोड में और भी ऐसे कई सारे मतलब सीक्रेट छुपे हुए हैं जो तुम्हें भाई यहाँ पे रैंक पुश में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं तुम्हें बता दूं, अगर तुम यहाँ पे स्टार्टिंग में अपने देखो मैप में व्हाइट व्हाइट कितने सारे सेल दिख रहे हैं, मतलब लगभग बहुत ज़्यादा सेल हैं यार, ठीक है। तो इसमें से तुम किसी भी सेल के आसपास उतरो, ठीक है, एंड वहाँ पे अच्छी खासी लूट करो। एंड जैसे ये सेल स्टार्ट होता है, ठीक है, मतलब खुल जाता है, पाँच मिनट के अंदर खुलता है, जब तुम मतलब स्पॉन आइलैंड से प्लेन में जाता हो उसके पाँच मिनट के बाद ये खुल जाता है, ठीक है। तो उसके आसपास तुम लूट करो, पाँच मिनट के अंदर अंदर इसके अंदर चले जाओ, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर पाँच मिनट का टीडीएम मैच होता है, उसके अंदर तुम्हें क्या करना होता है, तुम्हें अपने मतलब ये जो होते हैं कलेक्ट करने होते हैं, ठीक है, जो भी कॉइन्स वगैरह मिलते हैं वो तुम्हें अभी गेम प्ले में आगे दिखाऊंगा। एंड उन मैंने कितने कॉइन्स कलेक्ट किए तुम लोग सोच नहीं सकते इस गेम में, ठीक है। तो अभी लास्ट तक देखना ये वाला गेम प्ले। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब मार दो एंड अगर वीडियो पसंद आती है लाइक कर देना। आज की वीडियो का लाइक हम रखते हैं वन पॉइंट टू के लाइक्स के लिए, होप तुम लोग इस बार कंप्लीट करवा दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है ना, मैं सबसे पहले उतर रहा होता हूँ टेक सेंटर। यार वैसे तो ये जगह स्कूल है, स्कूल की मुझे बहुत याद आती है, मैं स्कूल पे ही उतरता था, लेकिन क्या करें अब तो भाई स्कूल यहाँ पे है नहीं, तो टेक सेंटर ही उतरना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे टेक सेंटर में सबसे पहले तो भाई पैराशूट लटका के जा रहा था एंड भाई यहाँ पे मेरे साथ दो बंदे अभी और आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी तो मैं सबसे पहले सोच रहा हूँ कि ऊपर उतरूँ, लेकिन फिर मैंने क्या देखा कि भाई ऊपर एक और बंदा ऑलरेडी उतर गया और अगर मैं ऊपर उतरता हूँ तो यहाँ पे भाई मेरी पेटी बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो ठीक है, मैंने सोचा यहाँ पे नीचे उतर जाते हैं, नीचे से अंदर घुस जाएंगे। तो मैं यहाँ पे नीचे उतर गया एंड यहाँ पे भाई गन वगैरह थोड़ी देर ढूंढी। अब यहाँ पे मुझे भाई डीपी शॉर्ट गन वगैरह मिल गई थी, बाइजन वगैरह, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा कि भाई जो भी बंदे यहाँ पे मुझे फुटस्टेप्स आ रहे थे कि बंदे छत के ऊपर कूद रहे हैं, ठीक है, इधर उधर भाग रहे हैं, मैंने सोचा क्यों ना भाई ऊपर जाके किल्स उठाया जाए, क्योंकि अभी तक फाइट नहीं हुई थी एंड यहाँ पे टेक सेंटर में किसी ने भी किसी को मारा नहीं था। तो मैं ऊपर चला गया एंड यहाँ देखो ये बंदा भाई ओपन में झूल रहा था एंड इसको हमने यहाँ पे किल कर दिया। अब छत पर ही एक और बंदा यहाँ पे है, ठीक है। तो भाई मैंने सोचा ये तो भाई अभी निकलने वाला है नहीं, इसको थोड़ी देर हम इग्नोर करते, लूट वगैरह करते। तो मैं नीचे आ गया, मैंने अच्छी खासी अपनी लूट वगैरह कंप्लीट करी, ठीक है। सामने बॉट लड़ रहे थे, मैंने सोचा मुझे दिखाई दे, लेकिन कोई भी बॉट यहाँ पे दिखाई नहीं देता। एंड भाई यहाँ पे देखो ये बंदा भाई कहाँ उतरा था मुझे बिल्कुल भी पता नहीं, ये शायद साइड वाला जो छोटा सा एक मतलब शैक टाइप का होता है टेक सेंटर का, उसमें उतरा होगा। पर अभी भी जो यहाँ पे था, जो बंदा यहाँ पे था ना छत के पास, ये बंदा वो नहीं था। मैं समझ गया कि जो बंदा यहाँ पे है वो कैंप करके बैठा हुआ है एंड अगर मैं ओपन में जाता हूँ तो वो मुझे ईजिली मार देगा। तो फिर मैंने सोचा कि भाई नहीं यार, वहाँ जाना तो बिल्कुल अभी खतरे से खाली नहीं है ऊपर। तो फिर मैंने सोचा इग्नोर करो उसे, अब यहाँ से हम निकलते हैं। एंड निकलना कहीं ज़्यादा दूर नहीं है, टेक सेंटर के साइड में यहाँ पे एक सेल होता है एंड दो सेकंड में ये सेल खुलने वाला है, ठीक है। एंड ऊपर टाइमर चला होता है एंड जैसे ये टाइमर कंप्लीट हुआ, मतलब टाइमर खत्म हुआ, यहाँ पे ये सेल खुल जाता है, ठीक है। तो इस सेल के अंदर जाके अब मुझे भाई देखो पाँच मिनट तो यहाँ पे कंप्लीट हो गए, पाँच मिनट गेम के, ठीक है। एंड अगले पाँच मिनट इसके अंदर कंप्लीट हो जाएंगे। तो तुम बताओ तुम्हारा माइनस कब लगेगा? स्टार्टिंग के दस मिनट तो तुम बिल्कुल सेफ निकाल लोगे एंड स्टार्टिंग में तुम्हारा माइनस लगने से रहा। ये ये वाला जो फायदा है ना इस मोड का, सबसे मुझे बढ़िया फायदा लगा। तुम लोग भाई ऐसे किसी सेल के पास उतरो, एक आधी गन लूट करो एंड तुम लोग और तुम्हें बाकी गन्स की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखो मैं भाई ये फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि ये पाँच मिनट का बहुत लंबा है। यहाँ पे देखो क्या करना होता है, मैं यहाँ पे बंदों से लड़ना नहीं है, तुम सिर्फ तीन ही बार यहाँ पे बच सकते हो, ठीक है। तीन लाइफ होती है तुम्हारे पास यहाँ पे, ठीक है। जैसे टीडीएम में अनलिमिटेड लाइफ होती है, वैसे यहाँ पे तीन लाइफ होती है, ठीक है। तो अगर तुम्हारे सामने कोई बंदा आए तो, तो उसे मारो, लेकिन अपना मेन फोकस रखो, ये जो कॉइन्स मिलते हैं ना, इन कॉइन्स को कलेक्ट करो, ठीक है। देखो भाई यहाँ पे जितने भी रास्ते में कॉइन्स मिल रहे हैं मैं इनको कलेक्ट कर रहा हूँ एंड अगर कोई बंदा आ रहा है तो उसको मार रहा हूँ, ठीक है। ज़बरदस्ती किसी पे घुस नहीं रहा हूँ मारने के लिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे देखो जितने भी कॉइन्स थे ऊपर तुम काउंटिंग देख सकते हो, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार एंड भाई यहाँ पे जितने ज़्यादा तुम लोग कलेक्ट कर सकते हो कर लेना, क्योंकि भाई नौ हज़ार की मिलती है ए डब्ल्यू एम एंड उससे सस्ता मिलता है बाकी का सामान, ठीक है। एंड अभी जब ये टी मैच खत्म होगा ना, तुम लोग देखना मैंने यहाँ पे कितने मतलब कितने कॉइन्स कलेक्ट किए, तुम लोग अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। पहले मुझे भी नहीं लग रहा था कि नौ हज़ार कॉइन कैसे कलेक्ट होंगे भाई। पिछली वीडियो में मैंने बोला था कि नौ हज़ार कॉइन कलेक्ट करने के लिए तो भाई बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने पड़ेंगे, लेकिन यहाँ पे देखो अभी ये टीडीएम मैच खत्म हो गया एंड साइड में देखो राइट साइड ऊपर तुम्हें दिख रहा होगा चौदह हज़ार चार सौ अस्सी कॉइन मैंने कलेक्ट किए। मतलब तुम लोग खुद सोच सकते हो यार चौदह हज़ार चार सौ अस्सी कॉइन्स में तुम्हें क्या क्या नहीं मिल जाएगा।
I need attachments.
तो तुम्हें क्या करना है, स्टार्टिंग में भाई किसी अपने सेल के पास लैंड करना है, वहाँ पे भाई ऐसी जगह जहाँ पे कोई बंदा ना उतरे, क्योंकि मैप में तुम लोग देख सकते हो बहुत सारे सेल होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे एक आधी गन उठाओ, थोड़ा बहुत हेलमेट वेस्ट लूट करो एंड अगर तुम्हारे पास इतने बैटल कॉइन आ जाते हैं ना, बैटल कॉइन नहीं जो भी कॉइन है ये पंद्रह हज़ार कॉइन्स मेरे पास लगभग है एंड पंद्रह हज़ार कॉइन्स में तुम लोग क्या क्या नहीं मंगवा सकते, ठीक है। अभी मैं तुम्हें चल के दिखाता हूँ कि मैंने क्या मंगवाया। मेरे पास अच्छी खासी लूट तो थी एंड यहाँ पे आके मैंने नौ हज़ार कॉइन की ए डब्ल्यू एम मंगवा ली, लेवल थ्री का हेलमेट मंगवा लिया, लेवल थ्री का वेस्ट मंगवा लिया एंड तुम जो भी चाहो भाई यहाँ से मंगवा सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन बैग में, मतलब यहाँ पे हमारी सप्लाई की जो डिमांड होती है इस क्रेट में बहुत सारे ऑप्शन हमारे पास होते हैं, हम लोग भाई बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मंगवा सकते हैं, ठीक है। अटैचमेंट से अगर तुम M4 का सेट मंगवाते हो तो खाली M4 नहीं आएगी, M4 के साथ M4 आएगी, M4 की सारी अटैचमेंट आएगी, M4 की MO तक आएगी, ठीक है, सब कुछ आएगा। तो भाई देखो अब अगर मेरे पास अभी भी कितने, मैंने इतना कुछ मंगवा लिया लेकिन अभी भी मेरे पास एक हज़ार चार सौ अस्सी कॉइन्स बचे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक्सटेंडेड मैग वगैरह तो अभी शायद नहीं मंगवा सकता, थोड़ा टाइम, हाँ एक एक टाइम में एक ही बार मंगवा सकते हैं, उसके बाद थोड़ा ये कूल डाउन होने में टाइम लेता है। चलो छोड़ो, मेरे पास अब अच्छी खासी लूट हो गई थी। अब भाई मुझे बस बंदे मारने थे, मेरे पास एम फोर थी एंड ए डब्ल्यू एम थी, एट एक्स था, और तो कुछ भाई चाहिए ही नहीं, ठीक है। तो अभी मैं चल पड़ा ड्रॉप के पास, सामने ड्रॉप और था लेकिन ड्रॉप के पास कोई आता नहीं है। अब मैं इस वेयर हाउस के पास पहुंचता हूँ ना, तो यहाँ पे बाहर से आते टाइम ही मुझे यहाँ पे ऊपर एक बंदा दिख गया था। मैं समझ गया कि बंदा अंदर कैंप कर रहा है। तो ये देखो, इसको मैंने यहाँ पे इजीली किल कर दिया। अब देखो इसमें क्या है ना, हर एक बंदा ए डब्ल्यू एम चला रहा है। यहाँ पे मैं भाई कितने बंदों को मारूंगा एंड कितने बंदों की क्रेट में तो मैं ए डब्ल्यू एम दिखाऊंगा। देखो ये बंदा मारा, इसके पास भी ओम थी एंड ऐसा नहीं कि इसने ड्रॉप लूटा था, ड्रॉप से किसी को भी ए डब्ल्यू एम नहीं मिल रही, सारे बंदे भाई यहीं से ओम निकाल रहे हैं, जो भी अपनी ये है, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, जो कॉइन्स हैं इसी से रिडीम करके ओम मंगवा रहे हैं, ठीक है। अब भाई मैं यहाँ से निकल जाता हूँ जोन में एंड यहाँ पे मुझे एक गाड़ी दिखाई देती है डासिया, जो कि सामने जाके रुकी थी। तो देखो अभी इसको मैंने यहाँ पे थोड़ा सा स्प्रे दिया, फिर मैंने सोचा कि भाई नेट ट्राई करते हैं, ठीक है। लेकिन भाई जितने में मैं नेट फेंकता ये बंदा गाड़ी स्टार्ट करके यहाँ से भाग गया। इसको भाई एक हेडशॉट लगा, थोड़े बहुत बॉडी लगे, लेकिन भाई ये बंदा मरा नहीं, लकीली इसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम होगी। तो मैंने सोचा भाई क्यों ना इसका पीछा किया जाए। मैं बग्गी उठाता हूँ एंड सीधा इसके पीछे निकल लेता हूँ एंड ये डासिया वाला सामने जाके रुक जाता है क्योंकि इसकी हेल्थ कम थी एंड इसको हेल्थ लगानी थी, इसीलिए वहाँ जाके रुक गया। लेकिन अगर मैं इसके मुँह के सामने रुकता तो हो सकता था कि ये मुझे मार देता, इसीलिए मैं इसके मुँह के सामने नहीं रुका। मैं यहाँ पर नीचे जो शैक होता है वुडन शैक, इस शैक के पास आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ से ए डब्ल्यू एम से इसको मारने की ट्राई करूँगा, लेकिन उतने में क्या होता है ना, यहाँ पे राइट में जब मैं इसको मारने जा रहा था, राइट में एक मैकलेरन आ जाती है एंड ये मैकलेरन वाला सामने जाके रुक जाता है। तो अभी देखना भाई इस मैकलेरन वाले के साथ क्या होता है। इसके पास भी ए डब्ल्यू एम थी तभी ये यहाँ पे रुका था, इसको लग रहा था मार देगा। तो देखना अभी मतलब कितने बंदों पे ए डब्ल्यू एम है भाई, मजाक बना दिया ए डब्ल्यू एम को। तो इसको तो हमने यहाँ पे इजीली किल कर दिया। ये भी भाई मुझे मारने के लिए पीक किया, जैसे ही पीक किया वैसे ही मर गया। अब ये वाला बंदा देखो जो ऊपर था डासिया वाला, तो ये भी भाई बंदा बेचारा मुझे मारने की कोशिश में स्प्रे दे रहा था, लेकिन भाई ए डब्ल्यू एम के एक ही शॉट से यहाँ पे ये किल हो गया। तो तुम लोग खुद ही देख सकते हो ए डब्ल्यू एम का कितना ज़्यादा फायदा है, खासकर यहाँ पे सोलो में one shot one kill, head shot पड़ना चाहिए चाहे कोई भी हेलमेट हो भाई, फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखो वहाँ से आ जाता हूँ मैं जोन में एंड सामने देखो भाई मुझे यहाँ पे क्या दिखता है, मतलब देखो ये बंदा यहाँ पे खड़ा खड़ा एकदम बॉट लॉबी आ रही, तुम लोग खुद ही सोच सकते हो भाई कितनी इजी लॉबी आ रही है अभी इस मोड में। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जितना खेल सकते हो खेल लो। इसको मैं भाई वापस मारने जाता हूँ यहाँ पे बग्गी घुमा के एंड भाई ये बंदा वहीं पे होता है एंड ये शायद नीचे किसी नीचे कोई बंदा था जिसको ये मारने की कोशिश कर रहा था।
तो इसको तो भाई यहाँ पे मैंने आके पीछे से आके धब्बा दे दिया, इसको किल कर दिया। अब भाई मुझे यहाँ पे डर था कि भाई नीचे वाला बंदा यहाँ पे मुझे ना मार दे अगर मैं लूटने गया तो, ठीक है, इसलिए मैं लूटने नहीं जाता हूँ क्योंकि भाई ये बंदा किसी को तो देख रहा था यहाँ पे, इसीलिए मैं नीचे इस घर में आ जाता हूँ। एंड यहाँ से मुझे पता लग जाता है कि बंदा कहाँ है। सामने मुझे भाई इस बंदे की गन दिखाई दे रही है, लेकिन भाई यहाँ पे मेरी किस्मत ख़राब थी कि इसका हेड मुझे दिखाई नहीं दे रहा था, ठीक है। तो मैंने सोचा कि भाई यहाँ से तो मारना इसको लगभग बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि यहाँ से ये पीक करेगा नहीं एंड यहाँ से हेड निकालेगा नहीं तो इसको हम मार नहीं पाएंगे। तो फिर मैंने क्या सोचा कि भाई क्यों ना यहाँ से ऊपर चला जाए, इसीलिए भाई यहाँ से मैं अपनी बग्गी स्टार्ट करता हूँ एंड ऊपर पहुँच जाता हूँ इस बंदे को ए डब्ल्यू एम से किल करने। तो देखो भाई यहाँ से तो अब इसने पीक करनी ही है, देखो तो यहाँ पे ये शॉट मिस हो गया एंड दूसरा शॉट भी मिस हो गया, लेकिन तीसरे में भाई फाइनली ये बंदा किल हो गया, ठीक है। इसी के साथ हमारे यहाँ पे सात किल्स हो गए हैं। अब भाई इसको लूटने पहले तो मैं जाता हूँ एंड इसको लूट के जब मैं यहाँ से वापस निकल रहा होता हूँ तो देखो अभी मुझे जोन में जाना है एंड यहाँ से भाई एक बंदा फायरिंग स्टार्ट कर देता हूँ। मैं एकदम घबरा जाता हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि यहाँ पे कोई है एंड मैं बिल्कुल मतलब हड़बड़ाहट में जोन के बाहर पहुँच जाता हूँ। एंड यहाँ पे देखो मेरी एचपी बिल्कुल लो होगी, मैं यहाँ पे चाहता तो रुक सकता था, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे ब्रेक लगाता हूँ मुझे यहाँ पे फुटस्टेप्स आ जाते हैं, ठीक है। तो फिर मैं सोचता हूँ कि भाई यहाँ पे रुकना बिल्कुल सेफ नहीं है, सीधा आगे चलते रहो। हेल्थ बेशक मेरी लो थी लेकिन मेरा बूस्टर फुल था, इसीलिए थोड़ी थोड़ी हेल्थ यहाँ पे बढ़ती जाती। मैं यहाँ पे ढूंढ रहा था कोई सेफ जगह जहाँ पे कि मैं रुक के हेल्थ अपनी कंप्लीट कर सकूँ। एंड भाई फाइनली मुझे यहाँ पे एक पेड़ का कवर मिल जाता है। यहाँ पे मैं एक साइड बग्गी लगाता हूँ, ठीक है, एंड एक साइड अपनी शील्ड बना लेता हूँ जो राइट शील्ड होती है, ठीक है। तो भाई हाँ, इसका इसके बारे में तो बताना भूल ही गया, ये जैसे फ्री फायर में होता है ना ग्लू वॉल, मतलब एकदम फ्री फायर की कॉपी करके बना दिया है लगभग वैसा ही, ठीक है। तो जैसे उसमें होता है वैसे यहाँ पे भी क्या है, तुम अपने सामने एक दीवार खड़ी कर सकते हो जिसका तुम्हें अच्छा खासा कवर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये तुम्हें नॉर्मल लूट करते टाइम भी मिल जाएगी, लेकिन लूट करते टाइम बहुत ही कम मिलती है। तुम इसमें अपनी सप्लाई में मंगवा सकते हो, तीन शील्ड मंगवा सकते हो एंड भाई तीन शील्ड बहुत ज़्यादा होती है। तो देखो यहाँ पर मैंने अभी शील्ड मंगवा लिया अपनी सप्लाई से एंड जोन यहाँ पे आ चुका है। एंड भाई मैं फटाफट से अपनी बग्गी स्टार्ट करता हूँ एंड जोन में निकलता हूँ। एंड भाई यहाँ पे देखो जब मैं जोन में भाग रहा होता हूँ ना तो सामने एक बंदा होता है। तो देखो पहले तो मुझे इसके बारे में पता नहीं होता, लेकिन जैसे ही जैसे ही मैं यहाँ पे बग्गी मोड़ता हूँ ये अचानक से कहीं से स्पॉन हुआ भाई, पहले मुझे दिखा ही नहीं, मेरी बग्गी के ऊपर पता नहीं कहाँ से आ गया। फिर मैं इसको कुचलने की कोशिश करता हूँ एंड भाई ये बंदा यहाँ पे किल हो जाता है। मतलब पहले ये बंदा यहाँ पे था ही नहीं भाई, बिल्कुल छोटा सा भी नहीं दिख रहा था। मैंने गेम प्ले भी बाद में देखा एंड भाई उस टाइम दिख ही नहीं रहा था, पता नहीं कहाँ से आया ये। लेकिन चलो छोड़ो, किल मिल गया हमको यहाँ पे एक फ्री का। एंड भाई यहाँ पे ड्राइविंग देखो, ये ये कैसे ऐसे कोई चलाता है बग्गी भाई, खड़े होके बैठा है ये बंदा बग्गी में, इसके हाथ भी साइड में है एंड भाई ये चला कैसे रहा है, मतलब कुछ भी ग्लिच है भाई इस गेम में। मतलब Conqueror का इफेक्ट चेंज करवा लो इनसे, बस गेम नहीं ठीक करेंगे, कुछ भी हगेंगे पर गेम नहीं ठीक करेंगे। तो यहाँ पे आके मैं अपनी शील्ड लगा दिया, ठीक है। यहाँ पे अब सामने बंदा है, मतलब मुझे क्लियरली तो नहीं पता, लेकिन थोड़ी देर पहले यहाँ पे फायरिंग की साउंड आई थी, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे अपनी शील्ड लगा ली। एंड भाई ये सामने से मेरे पे नेड करने लग गया। मैं समझ गया अगर मैं वहीं पर रुका तो भाई इस इस बंदे को तो मेरी पोजीशन पता है, इसलिए मैं वहाँ पर नहीं रुका क्योंकि वहाँ पर नेड मॉली सब कुछ आ सकता था, ठीक है, इसीलिए मैं साइड में आ गया एंड वहाँ पर नेड मॉली आ भी रहा था।
एंड मैंने सबसे पहले तो अपनी ड्रेस उतार दी ताकि भाई मुझे स्पॉट ना कर पाए वो बंदा ईजिली। एंड ये बंदा वहाँ पे मौली फेंके जा रहा था। अब भाई मेरा बैड लक ये था कि मेरे पास जोन नहीं था, ठीक है, जोन सामने की तरफ था एंड ये बंदा ऑलरेडी जोन में सामने जो पेड़ दिखाई दे रहा है ना वहाँ पे ये बंदा पहुँच चुका था। इसके फुटस्टेप्स मुझे आ गए थे सामने से, लेकिन इसको अभी तक मेरी पोजीशन पता नहीं है, नहीं तो ये मुझे ईजिली कर किल कर देता, ठीक है। अगर अभी मैं खड़ा हुआ तो दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए मैंने अपने सामने एक शील्ड बना ली। अब इस बंदे को तो मेरी पोजीशन पता लगी गई है क्योंकि यहाँ पर शील्ड बन गई थी, ठीक है। तो मैंने सामने की तरफ नेड मॉली स्मोक वगैरह जितना भी कुछ था मैंने सब कुछ कर दिया। अब मेरा मेन एम क्या था कि भाई जोन में जैसे ही पहुंचूँ वैसे ही शील्ड बना दूंगा, ठीक है। लेकिन भाई यहाँ पे मैं गलती क्या कर देता हूँ, जोन में जाने से एक मीटर पहले ही शील्ड बना देता हूँ एंड शील्ड मेरी यहाँ पे गलत बन जाती है एंड और शील्ड मेरे पास थी नहीं, सारी शील्ड यहाँ पे खत्म हो गई थी, ठीक है। तो मैं अब क्या करता हूँ, सामने स्मोक होता है, इस बंदे का व्यू तो ब्लॉक होता है, इसीलिए मैं जोन में आके लेट जाता हूँ ताकि इस बंदे को पता नहीं लगे मैं कहाँ पे हूँ, ठीक है। तो सामने मॉली वगैरह मैं फेंकता हूँ ताकि अगर ईजिली किल मिलता है तो अच्छी बात है, लेकिन भाई ऐसा होता नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे अभी तुम देखना रेंग रेंग के बिल्कुल यहाँ पे राइट साइड आ जाऊँगा, इस बंदे को बिल्कुल पता नहीं लगने दूंगा कि भाई मैं कहाँ पे हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी कुछ नहीं बोलने वाला, तुम खुद ही देखो। मस्त भाई ये बंदा सामने की तरफ शील्ड लगा के बैठा था, इसको लग रहा था कि भाई मैं वहीं से आऊँगा, लेकिन इसने बिल्कुल भी गैस नहीं किया होगा कि भाई यहाँ पे बंदा राइट से घूम के भी आ सकता है। अगर इसने इस साइड भी एक शील्ड बनाई होती तो शायद ये बच जाता, क्योंकि थोड़ा सा पेड़ का कवर भी था एंड अगर एक और शील्ड बनाता तो शायद बच जाता। शायद इसके पास शील्ड थी नहीं क्योंकि भाई एक साइड का तो कवर इसने बनाया था। लेकिन छोड़ो, अपने को यहाँ पे नौ किल्स के साथ चिकन डिनर मिल गया एंड इस गेम में हुआ था फोर्टी एट प्लस। एंड अभी तो भाई रैंक मत पूछना यार, रैंक टॉप वन परसेंट में भी नहीं है, तो फिर जान के क्या करो, ठीक है। जब टॉप दस हज़ार में आ जाएंगे उसके बाद यहाँ पे रैंकिंग चालू करेंगे। फिलहाल तो बहुत ज़्यादा लो है एंड अभी भाई मुझे यहाँ पे खेलने का टाइम बहुत कम मिल रहा है, तो काफ़ी कम गेम खेल पा रहा हूँ, लेकिन जितने खेल पा रहा हूँ भाई सही खेल रहा हूँ। तुम लोगों का रैंक एंड टियर कौन सा चल रहा है तुम लोग बता देना एंड भाई रैंक पुश कर भी रहे हो कि नहीं, सोलो में, डुओ में, स्क्वाड में, किस में कर रहे हो। तो होप यार तुम लोगों को गेम प्ले पसंद आया होगा एंड भाई मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी जिसको कि भाई तुम हैकर्स के साथ शेयर मत करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, जिसके भाई जो भी रैंक पुश कर रहा है उन लोगों के साथ शेयर करना ताकि उन लोगों को भी भाई हेल्प मिले। एंड अगर हैकर वगैरह से परेशान हो तुम लोग तो भाई ये चीज़ फॉलो कर सकते हो एंड भाई बहुत ही मतलब बढ़िया तरीके से तुम्हारा रैंक पुश हो जाएगा, ठीक है। तो होप तुम लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो भाई लाइक कर दो, जैसे मैंने बताया वीडियो का लाइक वन पॉइंट टू के या वन पॉइंट थ्री के जो भी बोला कंप्लीट करवा देना, ठीक है। एंड कोई प्रॉब्लम हो तुम लोग इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछ सकते हो एंड वहाँ पे मैं मस्त मस्त वीडियोस डालता रहता हूँ, फॉलो भी कर देना। तो बस यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं कल या परसों किसी नई वीडियो के साथ, तब तक bye bye, take care and be safe.
लगता है हाई करता होगा। चील है ये लौंडा। आके तो देखो। देता है गाली। अश्लील है ये लौंडा।